Hello guys, welcome to our first lecture. In this lecture we will be discussing on the basics of problem solving. अगर हमें कोई प्रॉब्लम्स दी जाती है तो हमें उस प्रॉब्लम को कैसे approach करना है, कैसे डील करना है, वो सब चीज़ हम इस लेक्चर में सीखने वाले हैं। ठीक है, सो क्या क्या इंपॉर्टेंट steps है that you need to keep in your mind that we will be studying in this topic. ठीक है, सो सबसे पहला स्टेप सबसे पहला स्टेप हमें क्या होना चाहिए, अगर हमें कोई भी प्रॉब्लम्स दी जाती है तो first we need to analyse the problem. हमें सबसे पहले अपने प्रॉब्लम की एनालिसिस करनी होती है। अब एनालिसिस हम कैसे करेंगे, how we will do analysis? Analysis we will do by what is the input given to me and what will be the desired output. ठीक है, हमें क्या इनपुट्स का रिक्वायरमेंट है और क्या उसकी डिजायर्ड आउटपुट्स आनी चाहिए, ये हमारी प्रॉब्लम्स की हमेशा एनालिसिस होती है। ठीक है, so first point is no first point what we discussed is analysis, analysis of the problem. ठीक है, हम एनालिसिस कैसे करते हैं? We need to identify the input and its desired output. Okay, now ताकि अब क्या होगा, अगर हमने अपनी प्रॉब्लम के एनालिसिस कर लिया तो there will be some clear idea of the solution of the problem. ठीक है, सो अब क्या हम अपने हम कोड लिखना स्टार्ट कर सकते हैं? नहीं, अभी भी हमें अपना कोड लिखना स्टार्ट नहीं करना है। So what will be our next step? We need to break down the problems into smaller sub parts. बहुत समय ऐसा होता है कि हमारे पास बहुत कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम होती है, सो एज अ होल हम उसके बारे, उसकी सॉल्यूशन के बारे हम नहीं सोच पाते हैं। तो उस समय हमें क्या करना चाहिए कि we need to break down our problems into smaller sub parts. अगर हम उसे स्मॉलर सब पार्ट्स में ब्रेक कर लेते हैं so it will be easy for us to think on that smaller sub parts. ठीक है, तो second point is break down our problem into smaller sub parts. ठीक है, और भी इसकी क्या बेनिफिट है, देखो जब हम कोई कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम आती है ना, तो हम अगर हम उसे स्मॉलर स्मॉलर मॉड्यूल्स में नहीं अगर ब्रेक डाउन कर रहे हैं तो क्या होता है कि हम एज अ होल एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन की तरफ सोचने की कोशिश करते हैं। तो उसमें क्या होता है कि अगर हम उसे कोड करने जाते हैं तो क्या होता है कि हम बहुत सारी एरर्स इंट्रोड्यूस कर देते हैं। तो there will be a lot of time wasting in debugging our code. ठीक है, तो इसलिए it's not the good good approach to always think for the problem at a one go. ठीक है, हमें अगर ब्रेक डाउन कर लेते हैं हम अपने प्रॉब्लम्स को स्मॉलर सब पार्ट्स में, तो एक पर्टिकुलर मॉड्यूल्स पे सोचना हमारे लिए आसान हो जाता है। ठीक है, सो अब क्या हम अपने कोड लिखना क्या अब हम स्टार्ट कर सकते हैं? नहीं, बहुत सारे लोग यहाँ पर क्या करते हैं कि कोड लिखना डायरेक्टली स्टार्ट कर देते हैं। देखो अभी भी हमारे पास हम आ, हमें जो प्रॉब्लम दी गई है, हम अभी भी हमारे पास बहुत वेग सा आइडिया है कि हमें अपने प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है। तो it's better to structure our problem on paper. ठीक है, so next step is write down solution on paper. ठीक है, हमें अपने पेपर पर इसे सॉल्यूशन को स्ट्रक्चर कर लेना चाहिए। ओके, सो अब हमने क्या किया, हमने अपने प्रॉब्लम का एनालिसिस कर लिया। We have already identify the input and its desired output. Sorry, यहाँ पर हमने इनपुट लिखा है, यहाँ पर आउटपुट होना चाहिए। ठीक है, सो अब हमने एनालिसिस कर लिया अपने प्रोग्राम का, हमने ब्रेकडाउन भी कर दिया उसे स्मॉलर सब पार्ट्स में, and we have also written और structure our solution on paper. ठीक है, सो क्या अब हम कोड करना स्टार्ट कर सकते हैं? नहीं, अभी भी हम कोड करना स्टार्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमने अभी तक अपने सॉल्यूशन को वेरीफाई नहीं किया है कि whether it is error free और not. So next step is verification.
of code. जो कोड हमने अपने पेपर में लिखा है उससे अब टाइम है हमें उस कोड को वेरीफाई करने का। ठीक है, सो अब हम वेरीफाई कैसे कर सकते हैं? We can take randomly two to three examples, two to three examples of input, और फिर हम देख सकते हैं कि ये एग्जाम्पल को हम ले करके क्या हमें डिजायर्ड आउटपुट्स मिल रहा है कि नहीं। अगर हमें डिजायर्ड आउटपुट्स मिल रहा है देन इट्स फाइन। ठीक है, two three examples randomly to check for its desired output. ठीक है, क्लियर है आपको steps? Now what should be our last step? अब हमने अपने कोड का एनालिसिस कर लिया, ब्रेकडाउन भी कर लिया उसे स्मॉलर सब पार्ट्स में, उन उसको सोल्यूशन भी उसका हमने लिख लिया। Then we have also verified our code. अब ज़्यादा से ज़्यादा हमारा कोड एरर फ्री है। So now it's the time to write down the code on the compiler. अब हम अपने कोड को कंपाइलर पर लिख सकते हैं। So write down code on the compiler. ठीक है, so in this lecture we will be focusing on these four steps. Okay, हम इस फोर steps पे ज़्यादा फोकस करेंगे। ये fifth step we will be studying in most probably in the next lecture, और उसके हो सकता है उसके बाद हम पढ़ें। ठीक है, बट अभी हम we will see how we can structure our problem on paper. ठीक है, so in today's class we will study the concept of flowchart. अब हम how we can structure our problem with the help of flowcharts. ठीक है, so let's start with our today's topic, that is flowchart. Okay, so what is flowchart? Flowchart is diagrammatic representation of a solution. जो भी हम सोल्यूशन लिखते हैं उसे हम डायग्रामेटिकली कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं वो हम सीखेंगे FlowCharts के जरिए। ठीक है, So why we are using flowcharts? अब हम हमारे माइंड में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि why we are using flowcharts, ठीक है। सो इसकी एडवांटेजेस है कुछ कुछ जो कि हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन, ठीक है। Advantages of using flowcharts. Okay, first advantage is helps in breaking down our problems into smaller sub parts. हमने पहले भी डिस्कस किया है कि अगर हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम आता है तो हम आ, उसे क्या करते हैं, ब्रेक डाउन कर देते हैं उसे स्मॉलर मॉड्यूल्स और स्मॉलर सब पार्ट्स में। सो FlowCharts हमें एक सोल्यूशन को ब्रेक डाउन करने में हेल्प करता है, ठीक है। So it helps in breaking down our problem into smaller sub parts. Okay, now this uh, this is the first advantage. Now second advantage क्या हो सकता है? It helps in documentation. It helps in documentation. अब ये डॉक्यूमेंटेशन में कैसे हेल्प हेल्प कर सकता है? Suppose we are working on some real time projects, ठीक है। सो जब हम एक बड़ी प्रोजेक्ट्स पे काम करते हैं, so what we do, we break down our problem into smaller sub modules और सब पार्ट्स, ठीक है। सो अगर हमारे पास uh, उन सब मॉड्यूल्स का FlowCharts अवेलेबल होगा, so it will help in documentation, ठीक है। और एक बात, suppose I am owning a software company, हमारे पास दो डेवलपर हैं, एक C++ के डेवलपर है और एक पाइथन वाले डेवलपर है। सो अगर उन वो दोनों एक सेपरेट मॉड्यूल्स पे काम कर रहे हैं, ठीक है, एक स्मॉलर सब पार्ट्स पे काम कर रहे हैं, ठीक है। अब क्या होता है कि वो कैसे आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं with the help of flowcharts, ठीक है। एक C++ developer भी FlowCharts को समझ सकता है और एक पाइथन डेवलपर भी flowchart को इजीली समझ सकता है, इसलिए वो दोनों को कम्युनिकेट करने में flowchart बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। Now third advantage is it helps in maintenance of our code. ठीक है, अब ये मेंटेनेंस में कैसे हेल्प कर सकता है? सपोज एक सॉफ्टवेयर बनाया गया, अब हो सकता है कि आफ्टर सम मंथ्स और after some years it has got some errors, या फिर हो सकता है कि कुछ नया फीचर उसमें इंक्लूड करने की ज़रूरत पड़ गई। तो डेवलपर क्या करता है कि वो flowchart को स्टडी कर लेता है और फिर वो ईजिली क्या कर सकता है, उस एरर को रिजॉल्व कर पाए कर सकता है, या फिर कोई भी न्यू फीचर उसमें ऐड इजीली कर सकता है without reading the entire set of code. ठीक है, उसे पूरे कोड्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, उसे क्या करना पड़ता है, सिर्फ flowchart को स्टडी करके उस पर्टिकुलर मॉड्यूल्स में जहाँ पर एरर आ रहा है वहाँ पर जाकर वो अपने एरर को रिजॉल्व कर सकता है। ठीक है, सो ये मेंटेनेंस में भी बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है FlowCharts. आई होप कि आपको इसके एडवांटेजेस समझ में आ चुकी होगी। ठीक है, so now we will be discussing about some its some of its components. ठीक है, FlowCharts के क्या-क्या components होते हैं वो अब हम देखेंगे। सो, अगर आपने अभी तक ये पॉइंट्स नोट डाउन नहीं किया है तो आप इसे ज़रूर पॉज करके नोट डाउन कर सकते हैं। ठीक है, now we are moving to towards the components of flowcharts. Components of flowcharts. Okay, सबसे पहला components होता है flowchart का, that is terminator. Terminator flowcharts में ये बताता है कि हमारा जो सोल्यूशन जो हमने डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट कर रखा है वो कहाँ से एंड होता है और कहाँ से स्टार्ट होता है। ठीक है, सो terminator का सिंबल flowchart में हम ऐसा यूज करते हैं।
ठीक है, start भी रिप्रेजेंट करता है ये flowchart का और एंड भी सेम सिंबल से रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, now our next component is input output box. क्या है? Input output box. ये हमारे प्रोग्राम में ये बताता है कि हमारे इस प्रोग्राम में क्या-क्या इनपुट्स की रिक्वायरमेंट होगी और क्या-क्या डिजायर्ड आउटपुट्स इस प्रोग्राम में आ रहा होगा। ठीक है, सो इसका सिंबल बहुत ही सिंपल है, एक ऐसा सिंबल यूज करते हैं। ठीक है, सपोज, अ, हमने दो नंबर को ऐड करने के लिए एक flowchart डिजाइन कर रहा हूँ मैं। ठीक है, तो उसमें क्या होगा, हमें कुछ इनपुट्स चाहिए होंगे यूज़र से। क्या, जैसे कि दो नंबर हमें तो चाहिए होगा सबसे पहले। Suppose one number is five and the other number is three. ठीक है, सो ये जो हम यूज़र से इनपुट ले रहे हैं ये हमारा कौन सा सेक्शन डील कर रहा है, this part. ठीक है, ये हमारा रीड एन मीन्स ये यूज़र से कुछ इनपुट नंबर ले रहा है, ये हमें ये इंडिकेट कर रहा है। ठीक है, और ये आउटपुट बॉक्स is indicating कि हम सपोज ये सम प्रिंट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, दो नंबर का सम प्रिंट कर रहे हैं। Five plus three is eight. So ये इंडिकेट कर रहा है कि हम सम प्रिंट कर रहे हैं। ठीक है, अब third component is process box. See, process box always use to deal with some calculation और सम ऑपरेशंस। ठीक है, जैसे हम दो नंबर को ऐड कर रहे हैं तो हमारा प्रोसेस कैसा होगा, process बॉक्स को हम सिंपली एक रेक्टेंगुलर बॉक्स से रिप्रेजेंट करते हैं। सो दो नंबर को हम ऐड कर रहे हैं तो ए प्लस बी। ठीक है, ये दो नंबर को हम ऐड कर दिए और इसे किस में स्टोर कर दिए, सी में। सी नाम का एक वेरिएबल, या फिर सपोज यहाँ पर हमने सम नाम का एक वेरिएबल लिया है तो सो यहाँ पर सम नाम के वेरिएबल में हम इसे स्टोर कर दिए। वेरिएबल आप <clears throat> अभी जब हम आगे डिस्कस करेंगे कि वेरिएबल क्या होता है, ठीक है, अभी तो आप बस ये वेरिएबल को बॉक्स अज्यूम कर सकते हो, ठीक है। एक मेमोरी एलोकेट होता है, बस आप इतना ध्यान रखो कि एक मेमोरी एलोकेट होता है कंपाइलर में, जहाँ पर उस ये वैल्यू जो हम यूज़र ने दिया है वो स्टोर होता है, ठीक है। बस अभी तक अभी आप यही ध्यान में रखो, ठीक है। Now next component is so process. आपको समझ में आ गया किससे डील करता है, ये हमेशा कैलकुलेशन पार्ट से ज़्यादातर आपको डील करते हुए दिखेगा, ठीक है। Here performing the addition operation, so एक कैलकुलेशन परफॉर्म हो रहा है, so we will be using process box. Okay, now our next component is decision box. Decision box को हम ऐसे एक डायमंड सिंबल से एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है, एक डायमंड सिंबल से इंडिकेट करते हैं। अब देखिए डिसीजन मेकिंग जहाँ पर आएगा, कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं जहाँ पर हमें डिसीजन लेना पड़ता है। सपोज एक नंबर हमें यूजर ने दिया है, कोई एक पर्टिकुलर नंबर दे दिया, सपोज थ्री, ठीक है, और हमें इस प्रोग्राम में फाइंड करना है कि whether that the number that is given by the user is an even number और ऑड नंबर। सो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ रहा है, डिसीजन लेना पड़ रहा है, डिसीजन लेना पड़ रहा है। सपोज एन एक नंबर है जो कि हम यूजर ने थ्री दिया है, सो इवन नंबर वो कब होगा, जब इसका रिमाइंडर क्या आएगा, वन हमेशा, ए सॉरी, एक नंबर इवन कब होगा, जब उसका रिमाइंडर हमेशा जीरो आएगा, ठीक है। और एक नंबर ऑड कब होगा, जब उसका रिमाइंडर हमेशा वन आएगा, ठीक है। जब उसका रिमाइंडर हमेशा जीरो आएगा तो वो क्या होगा, एक इवन नंबर होगा। और अगर एक नंबर का रिमाइंडर वन आया तो वो एक ऑड नंबर होगा। सो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ रहा है, डिसीजन लेना पड़ रहा है, मीन्स एक कंडीशन लगाकर चेक करना पड़ रहा है कि वो नंबर इवन है या ऑड है। तो जब भी हमें एक ऐसा डिसीजन लेना पड़े, ऐसा डिसीजन मेकिंग प्रोसेस कुछ अप्लाई करना पड़े, सो हम what we will use, we will be using this decision box, ठीक है। Now our next and the second last component is the arrow.
ठीक है, Arrow का सिंबल कुछ ऐसा होता है, आपको तो पता ही होगा, ये तो बहुत ही सिंपल है, Arrow ऐसा ही दिखता है कुछ। So what is the use of arrow in flowcharts? Arrow हमें हमारे FlowCharts में ये बताता है कि how our execution is going on. ठीक है, हमारे सॉल्यूशन का एग्जीक्यूशन कहाँ से, कैसे और किस डायरेक्शन में जा रहा है वो हमें Arrow रिप्रेजेंट करता है हमारे flowchart में। ठीक है, so it's quite clear with its name only. ठीक है, and last component is connector. ठीक है, लास्ट कंपोनेंट क्या है? कनेक्टर। अभी फिलहाल के लिए हम इस कंपोनेंट को स्किप कर रहे हैं। ठीक है, जब हम फंक्शन पढ़ेंगे, when we will be doing function, तब हम इसका क्या यूज़ है हम उस समय डिस्कस करेंगे। फिलहाल आप इसका सिंबल ऐसे ध्यान में रख सकते हो, इसको कुछ ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है। ठीक है, सो गाइस I hope कि आपको ये सब, अ, components क्लियर हैं। ठीक है, अभी हम जैसे प्रॉब्लम्स इस पे डिस्कस करेंगे तो आस्ते आस्ते आपको सब कुछ, अ, आपको क्लियर होते जाएगा and you will be done with this concept. ठीक है, so let me discuss some problems ताकि हम एक क्लियर पिक्चर इस टॉपिक पर ला ला सके। ठीक है, so our first example is add two numbers. ठीक है, we will be designing a flowchart to add two numbers. ठीक है, सो सबसे पहला स्टेप हमें terminator से स्टार्ट करना पड़ेगा, जो कि हमारा सॉल्यूशन को स्टार्ट करने का एक तरीका है। ठीक है, so we will write here start. Now next step we will be using this arrow, जो कि हमारा एग्जीक्यूशन बता रहा होगा प्रोग्राम का कि कहाँ से, अ, कैसे और किस डायरेक्शन में हमारा, अ, प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर रहा है। Now second, अब हमें क्या ज़रूरत है, हमें एनालाइज करना है प्रॉब्लम को। So what we will be looking for, the input. हमें इसमें क्या इनपुट चाहिए होगा, हमें दो नंबर चाहिए होगा जिसको हमें ऐड करना है। सपोज दो नंबर हमने ले लिया A and B. Okay, now our next step is to perform the calculation. हमें दो नंबर को क्या करना है, अब हमें इनपुट मिल गया है। सपोज हमने ए में एंटर किया यूज़र ने 5 एंड बी में यूज़र ने एंटर किया 3। ठीक है, सो इन दोनों को ऐड करना है हमें और उसको किसमें स्टोर करना है, सम नाम का एक लोकेशन में या सम नाम का एक वेरिएबल में। ठीक है, सो सम में क्या स्टोर होना चाहिए, 8। ठीक है, so what we will write here, sum is equals to A plus B. ठीक है, ये दोनों नंबर ऐड हो जाएगा 5 plus 3 and it will be saved to a variable named sum. ठीक है, ये Arrow को आप इस Arrow से कंफ्यूज मत कीजिएगा। ठीक है, ये बस मैं समझाने के लिए <clears throat> ये Arrow बनाया हूँ, वैसे ये Arrow का इंपॉर्टेंस है flowchart में। ठीक है, the down arrow that you are seeing it. So what will be our next step. अब हमने क्या किया, इनपुट भी ले लिया यूजर से, हमने उस पर कैलकुलेशंस भी परफॉर्म कर लिए। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए, to print the output. So output print करने के लिए हम कौन सा, अ, कंपोनेंट यूज करते हैं, input output box. So what will be printing here, print sum. Sum नाम के वेरिएबल में हमारे क्या है, आउटपुट रखा है। सो हमने क्या किया, उसे प्रिंट कर दिया। And now our program is going to end. So हम terminator के हेल्प से इस flowchart को एंड कर सकते हैं। ठीक है, सो ये एक सिंपल हमने क्या किया, पहले फर्स्ट स्टेप क्या था हमारा, प्रॉब्लम को एनालाइज करना। हमने एनालाइज कैसे किया, हमने देखा कि क्या-क्या इनपुट्स की यहाँ पर रिक्वायरमेंट है। So we have taken two variable that is A and B. ठीक है, सेकंड स्टेप हमने क्या किया, ब्रेक डाउन कर लिया इस प्रॉब्लम को input, calculation and output part में। ये क्या है हमारा इनपुट पार्ट है, ये हमारा एक कैलकुलेशन पार्ट है और ये हमारा क्या पार्ट है, आउटपुट पार्ट है। और हमने थर्ड स्टेप क्या था हमारा, write down our solution on paper. तो हमने ये flowchart अपने पेपर में डिजाइन कर रखा है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, इसे वेरीफाई करते हैं। अब वेरीफाई हम कैसे कर सकते हैं, कोई भी दो नंबर जो हमने, अ, यहाँ पर लिया ए बी, अलग-अलग इनपुट से हम चेक कर सकते हैं।
सो इसमें कुछ ऐसा है नहीं कि जो हम चेक कर सके, हम कोई भी दो नंबर डाल सकते हैं। वैसे यहाँ पर सपोज 8 डाल दिया मैंने, यहाँ पे 2 डाल दिया, ए एंड बी, और इसको ऐड किया तो सम नाम का एक वेरिएबल में हमने क्या स्टोर कर दिया, eight plus two which is equals to ten. So अलग-अलग इनपुट से हम, अ, प्रॉब्लम्स को वेरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। आगे कुछ ऐसा प्रॉब्लम होगा जिसमें हमें वेरीफाई करने का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस होगा, ठीक। ये तो बस सिंपली हम दो नंबर को ऐड कर रहे थे तो that two numbers can be anything, ठीक है। सो यहाँ पर उतना इंपॉर्टेंस नहीं है वेरिफिकेशन का। एंड लास्ट स्टेप, अब हम क्या कर सकते हैं, इस फ्लो चार्ट को लिखने के बाद हम और वेरीफाई करने के बाद हम अपना कोड लिख सकते हैं कंपाइलर पे, ठीक है। I hope you would have got this concept. So guys, एक और प्रॉब्लम हम डिस्कस करते हैं। So let's move to example number 2। Example number 2, find simple interest, ठीक है। हमें सिंपल इंटरेस्ट फाइंड करना है। सो अब हम इसे सबसे पहले क्या करते हैं, एनालाइज करते हैं। सो सबसे पहले तो हम terminator के हेल्प से इस फ्लो चार्ट को बिगिन करते हैं, ठीक है, स्टार्ट। अब हमें इसमें क्या-क्या इनपुट्स की रिक्वायरमेंट है। हमें अगर सिंपल इंटरेस्ट फाइंड करना होता है तो हमें क्या-क्या, अ, किस किस इनपुट की रिक्वायरमेंट होती है। सबसे पहले तो प्रिंसिपल अमाउंट, प्रिंसिपल अमाउंट, दूसरा रेट परसेंट, एंड तीसरा क्या हमें ज़रूरत पड़ता है, टाइम, ठीक है। ये तीन इनपुट की हमें ज़रूरत पड़ेगी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। So read principal, we are here principal we are indicating with some p variable, rate with r and t with time. Okay, now next step we need to calculate the simple interest. So ये हमारा क्या पार्ट था, इनपुट पार्ट। अब हमारा कैलकुलेशन पार्ट आ रहा है। So which component we will be using, simply the process box. अब हम इसमें एस आई नाम के एक वेरिएबल में हम क्या करेंगे, ये कैलकुलेशन परफॉर्म करेंगे। ये कैलकुलेशन क्या करेंगे, परफॉर्म करेंगे। Now we have done with the calculation part. अब हमें क्या चाहिए, आउटपुट चाहिए, क्योंकि हमने ऑलरेडी अपना कैलकुलेशन परफॉर्म करके उसका रिजल्ट किस में स्टोर किया है, एसआई में। सिंपल इंटरेस्ट नाम का एक वेरिएबल में हमने आउटपुट स्टोर किया है। So next step would be to print the output. So print SI and now the output will be displayed on the screen. So अब हमको क्या करना है, हमारे प्रॉब्लम को, हमारे सॉल्यूशन को एंड कर देना, ठीक है। This is the output part, ठीक है, बात समझ में आ रही है। सो ऐसे हम क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे FlowCharts में, ठीक है। आई होप कि आपको अच्छे क्लियर पिक्चर आ गई होगी कि ये FlowChart हम कैसे यूज़ करते हैं and how we are dealing with the problems. Okay, so guys, thank you so much for watching this and I hope you would have got the concept that I have discussed in this lecture. So stay healthy, stay safe. We will be meeting in the next lecture very soon. तब तक के लिए अगर, अ, मैं कुछ असाइनमेंट्स आपको दूंगा इस, अ, टॉपिक से related, so try to solve those questions and, uh, the link will be given in this video, so you can, uh, download it from there, from the description, and you can start solving those questions in order to have grip in this topic. Thank you. Thanks a lot.